कि एक करके मचलिया दोस्तों लाई जा रही है मसाले में ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए है हलो फ्रेंड्स विलकम टू माई न्यू ब्लोग अभी दोस्तों हमारे घर पर आई है एक बड़ी सी मचली और उस मचली को हम जो है काटने जा रहे हैं तो चलिए दोस्तों बड़ी सी मचली यो लगभर बेड़ से 2 kg की मचली है हमारे गाव में साम के टाइम मारके लगती है द कि यह कि दोस्तों हमारे सारी मचली आप कटके रेड़ी हो गई है जा है से आर यह दोस्तों हमारा मचलीओ का मसाला तयार हो रहा है और यह सिलबटी पे पीसा जा रहा है यह देशी स्टैल में दोस्तों देख रहे हैं आप लोगों यह सिलबटी पे मसाला तयार किया जा रहा है आप लोगों के घर में भी ऐसे ही मसाला बढ़ते हैं दोस्तों इस मसाले की जो है न इसमें सारे साबूत और देशी मसाले हैं पैकिटो वाले मसालों में दोस्तों अब इसमें मसाले में मचलिया पर रही है एक एक करके सारी मचलिया अब इसमें पर जाएंगी यह सारी मचलिय इस मसाले में पढ़ चुकी है एक एक करके मचलिया दोस्तों हिलाई जा रही है मसाले में ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए यह हमारी माता जी है जो मचलिया बना रही है कि तरीके से मिल जाता है यह दोस्तों हमारे मचलियों के अंडे हैं इनका मैं वीडियो आप लोगों को नहीं दिखा पाया हूं इन अंडों का दोस्तों देखो कलर कितना यूनिक है अब दोस्तों मैं इन अंडों को थोड़ा से टेस्ट कर लेता हूं इनका स्वाद कैसा रहने वाला है इन अंडों का दोस्तों टेस्ट देखता हूं कि अंडे के स्वाद के बारे में दोस्तों हम बता नहीं सकते इतना बेहतरीन इतना लेटिस्ट स्वाद है साथ आपने कभी भी एस स्वाद वाला नहीं मचलिया बनकर तयार हो गई है लग भलब यह मचलिया हमारी सारी बनकर तयार हो गई इनका color देखो दोस्तो मचलिया बनाते तो लोग सभी है पर इसका बनाने का तरीका जो है वो कुछी लोगों को दोस्तो पता है यह देखो इसका color देखो भाई कितना मस्त color है मचलियों का यह piece देखो इसके एक भी piece गला नहीं है यह हमारी है मचलिया और यह है इसका सुरुआ ये सुरुआ है इसका सुरुआ देखो कितना गजब का सुरुआ है और ये मचली का है मूड़ा इसको भी दोस्त बहुत लोग पसंद करते हैं आप लोग कमेंट सेक्षन में मुझे जरूर बताईएगा कि कौन-कौन लोग मूड़ खाते हैं मचली का